नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी। हाल ही में मणिपुर में हिंसा फिर से भड़क उठी है। इसका रीज़न क्या है? 2023 में मणिपुर जल रहा था और इसके साथ पूरा देश दुखी था। इस समय भी हमने देखा है कि मणिपुर में फिर से हिंसा भड़की है। सीएम बीरेन सिंह का घर भी टारगेट किया गया है। कुकी और मैती की जो लड़ाई है ये व्यापक तौर से फैल गई है। अभी तक तो हमें ये समझ में आया था कि मणिपुर में म्यांमार से कुछ इलीगल इमिग्रेंट्स आके रह रहे थे। यहाँ पे वो अलग-अलग प्रकार की खेती कर रहे थे, जिससे मैतीज और कुकीज़ दोनों के बीच में झड़प हो रही थी। ये झड़प फिर से क्यों जाग उठी और असल में हिंसा ये बढ़ती क्यों चली जा रही है? हाल ही में विपक्ष के जो नेता हैं राहुल गांधी जी, उन्होंने भी बोला है प्रधानमंत्री मोदी जी से कि आप जाएं और वहां के हालातों को समझें। इससे पहले अमित शाह जी जा चुके हैं। उन्होंने समझा कि ये जो पूरा इशू है ये बहुत ज़्यादा डीप रूटेड, हिस्टोरिकल, ऐतिहासिक है। यहाँ पे लड़ाई जो है वो वर्चस्व की लड़ाई है और इसको रोकने के लिए हमें साथ में काम करना पड़ेगा। कुछ ऐसे इसमें तत्व है जो चाहते नहीं हैं कि कुकी और मैती साथ रहें। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं आपको अध्ययन सीरीज़ के बारे में बताना चाहती हूँ। ये अध्ययन सीरीज़ वो सीरीज़ है जो कि आपके UPSC और UPSC जैसे किसी भी एग्जामिनेशन के लिए कार्य आएगी। ये particular series one shot videos जैसी बनाई गई है। वन शॉट वीडियोस यानी कि अगर हम बात करें वन शॉट वीडियोस की तो ये वो वीडियोस हैं जिसमें एक पर्टिकुलर टॉपिक लिया जाता है और इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंतर्गत सारी चीज़ों को समाप्त कर दिया जाता है। और इसी को करने के लिए दीपक सर हिस्ट्री ले रहे हैं, जो कि आज रात को 9 बजे आप देखेंगे लाइव के तौर पे। 4 बजे संतोष सर की क्लास चलेगी और ये सर की क्लास रहेगी, ये सैटेलाइट से संबंधित है। ये सर आपको अच्छे से बता सकते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चंस UPSC में पूछे जाते हैं। प्रीलिम्स और मेंस दोनों ओरिएंटेड है। इससे पहले आपकी ज्योग्राफी की क्लास भी चल चुकी है और बाकी क्लासेस भी, ठीक है। तो इसके बारे में हम विस्तृत तौर से चर्चा करेंगे। हाल ही में असल में 3 महिलाओं और 3 बच्चों का शव मिला जीरभैम में, जिसके बाद से मणिपुर में हिंसा फिर से भड़क उठी। 2023 में पूरे टाइम हमने देखा कि मणिपुर से रिलेटेड कोई ना कोई न्यूज़ आती रहती थी। मणिपुर से ये भी बोला जाता है कि भारत सौतेला व्यवहार कर रहा है। मणिपुर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है जो कि इंटरनेशनली म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा करता है। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा मणिपुर में फिर से हिंसा का कारण जो राज्य में अशांति फैलाने के लिए हुआ है, मतलब राज्य में अशांति फैल गई है, इसका कारण तो यही है। इसके अलावा मई 2023 में शुरू जातीय संघर्षों में अब तक 220 से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। जीरीबैम में जिले में 6 शव मिलने के बाद बाद हिंसक विरोध का प्रदर्शन हो रहा है। इसके अलावा स्थिति और भी खराब हो गई है। प्रदर्शनकारियों ने 3 मंत्रियों और 6 विधायकों के घरों में तोड़फोड़ भी की है। इसमें सीएम भी हैं, बीरेन सिंह के दामाद और बीजेपी विधायक आर के ईमो का घर भी शामिल है। गुस्साई भीड़ ने तितर बितर कर को तितर बितर करने के लिए सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले दागे, लेकिन तनाव अभी तक बना हुआ है। अधिकारियों ने इम्फाल घाटी के कई जिलों में अनिश्चित काल के लिए कर्फ्यू भी लगाया है। भड़काऊ सामग्री के प्रसार को रोकने के लिए इंटरनेट सेवाओं को निलंबित कर दिया है। राजधानी इम्फाल में भी हिंसा के कारण कई सड़कों पर मलबा बिखरा पड़ा है। इसके अलावा तेजी से बढ़ते संकट में मणिपुर की मैतेई समूह ने राज्य सरकार को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है, जिसमें सशस्त्र उग्रवादी समूहों के खिलाफ तत्काल और निर्णायक कार्रवाई की मांग की है। देखो, तत्काल कार्रवाई नहीं होगी और निर्णायक कार्रवाई भी नहीं हो पाएगी, क्योंकि ये जो पूरी लड़ाई है ये आज की नहीं है, ना पिछले दस साल की है, ये पिछले सदियों से चली आ रही लड़ाई है, 200-300 वर्ष पुरानी लड़ाई है ये, और ये संसाधनों के नियंत्रण की लड़ाई है, ये डेवलपमेंट की लड़ाई है, ये एलियनाइजेशन की लड़ाई है। यहाँ पे एक ग्रुप को लगता है कि वो दूसरे ग्रुप के द्वारा दबा दिए जाएंगे, ये उस प्रकार की लड़ाई है जो हिंसक रूप ले चुकी है। दूसरी चीज़, अगर हम बात करें जातियों की, तो मणिपुर में एक नहीं बहुत सारी जनजातियां हैं। तो ये जो पूरा मोसैक है ये इस प्रकार से बना हुआ है कि कोई भी एक ग्रुप दूसरे ग्रुप से खुश नहीं है, ठीक है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि ये जो पूरी की पूरी लड़ाई है ये लड़ाई सिर्फ आज की है या पिछले एक साल की है, तो ये बिल्कुल ही गलत है। कार्रवाई का आह्वान ऐसे समय में किया गया है जब मणिपुर में हिंसक अशांति जारी है। हाल ही में भीड़ द्वारा मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह के आवास पर हमला करने का प्रयास हुआ था। मणिपुर में बढ़ती हिंसा के बीच लोकसभा में विपक्ष के नेता अपनी चिंता भी लगातार व्यक्त कर रहे हैं। उन्होंने ट्विटर, जो पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था अब एक्स है, इस पर अपनी गहरी चिंता व्यक्त की है। मणिपुर में हाल ही में हुई हिंसक झड़पों और लगातार हो रहे रक्तपात ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है। एक साल से ज़्यादा समय तक विभाजन और पीड़ा के बाद हर भारतीय की उम्मीद थी कि केंद्र और राज्य सरकार सुलह के लिए हर संभव प्रयास करें और कोई समाधान निकाल लें। मैं प्रधान, इन्होंने ये भी बोला है कि प्रधानमंत्री से एक बार फिर मणिपुर आने और क्षेत्र में शांति की बात करने की बात करना चाहते हैं। मणिपुर में जो दो मुख्य गुट हैं जिनके बीच में असल में लड़ाई हो रही है, एक है कुकी और दूसरी है मेइतेई। मेइतेई मेजॉरिटी है, कुकी वहाँ पे माइनॉरिटी है। मेइतेई को एसटी का दर्जा देने की मांग की गई। सबसे पहली बात कि मेइतेई शेड्यूल ट्राइब में आने चाहिए, क्योंकि जब भी आप शेड्यूल ट्राइब में आ जाते हैं बहुत सारी संभावनाएं आपके लिए खुल जाती हैं। आपकी संरक्षण कर आपकी संरक्षण करने के लिए, आपकी जाति का संरक्षण करने के लिए बहुत सारे संवैधानिक प्रावधान हैं जिनको आपको प्रोवाइड किया जाता है। बताऊंगी कौन-कौन से। हिंसा असल में इसको लेके शुरू हुई थी तीन मई 2023 से। इसमें 200 से अधिक मौतें हुई, 1100 लोग घायल हुए।
अनगिनत रेप के केसेस आए, अनगिनत ऐसे केसेस आए जो कि शायद मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं कवर कर रही थी, बट क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, हमें बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया से पता चल रही थी जो कि दुखद है। मणिपुर की जो आबादी है लगभग 38 लाख की है, जिसमें से मैतई तिरपन प्रतिशत है और नागा कुकी जो है ये 40 प्रतिशत है। मैतई ज़्यादातर इम्फाल घाटी में रहते हैं और कुकी ज़्यादातर पहाड़ी जिलों में रहते हैं। तो जो घाटी में रहने वाली मैतई हैं, जहाँ पे घाटी है, प्लेन एरिया है थोड़ा, वहाँ पे डेवलपमेंट बहुत आसानी से होता है बेटा। यहाँ पे रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन्वेस्टमेंट भी ठीक ठाक आ जाता है। पहाड़ में रहने वाले लोग जो कि अलग अलग क्षेत्रों में फैले हुए हैं, कुछ इस प्रकार से पहाड़ के क्षेत्रों में ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से संसाधनों की एक संसाधनों के डिस्ट्रीब्यूशन में गैप है। मैतई के पास ज़्यादा संसाधन है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट का इनको बेनिफिट मिला है, कुकी के पास ऐसा बिल्कुल नहीं है। साथ ही साथ ज़िले कितने हैं मणिपुर में? सोलह ज़िले हैं। सेनापति, कंगपोकपी, ताम तामेंगलोंग, इसके साथ उखरुल, जो अभी पर्टिकुलर इश्यूज चल रहे हैं जिरीबैम में है, जिरीबैम यहाँ पे है इस क्षेत्र में। तो आप देख सकते हैं कि वेस्टर्न मणिपुर में ज़्यादा प्रॉब्लम इस समय चल रही है। ठीक है, हिंसा प्रभावित जिले हैं ये सारे, कौन कौन से हैं? तेंगनूपाल है, चूरा चांदपुर है, विष्णुपद है, साथ ही साथ इम्फाल वेस्ट है और इम्फाल ईस्ट। इसके अलावा मैतई गुट, ये मैतई लिपुन, Arambai Tenggol, People's Liberation Army, Coordinating Committee on Manipur Integrity गुट इस प्रकार से काम करता है मैतई का। कुकी गुट जो है, कुकी नेशनल आर्मी, कुकी अपने लिए एक अलग क्षेत्र भी चाहते हैं। कुकी रेवोल्यूशनरी आर्मी, जो Zomi revolutionary army, Kuki students organisation. देखो कुकी जोमी को बहुत बार एक ही माना जाता है कि ये एक ही है। ठीक है, इसके अलावा मणिपुर में जो हिंसा की वर्तमान लहर है उस समय गति पकड़ी जब छह शव की बरामद हुई, जिनके लापता मैतई, जिन्हों जिनको माना गया है कि ये लापता मैतई लोग हैं, यानी कि ये मेजॉरिटी ग्रुप है जो तिरपन प्रतिशत पॉपुलेशन का होते हैं। तो यहाँ पे मेजॉरिटी ग्रुप इससे नाराज़ है कि कैसे हमारे लोगों को मारा जा सकता है। ये शव उस स्थान के पास विस्थापित व्यक्तियों के शिविर से बरामद हुई, जहां 11 नवंबर को सुरक्षा बलों ने 10 लोगों को मार डाला था। सुरक्षा बलों ने मारे गए लोगों को आतंकवादी बताया था। हालांकि जो कुकी समुदाय है, इनका कहना है कि वे गांव के स्वयंसेवक थे। छह मैतई पीड़ितों में एक 25 वर्षीय महिला है, उसके दो बच्चे हैं, एक 31 वर्षीय महिला है, उनकी बेटी है तथा एक 60 वर्षीय महिला भी शामिल है, जिन्हें कथित तौर पर कुकी उग्रवादियों ने अगवा कर लिया था और अब मार के पता चला कि इनकी बॉडीज़ यहाँ मिली हैं। तो ज़्यादातर आप देख रहे हैं जो इस सिचुएशन के सबसे सॉफ्ट टारगेट्स हैं वो वुमेन एंड चिल्ड्रन हैं, महिलाएं और बच्चे, और इसी वजह से मैतेई पूरा ग्रुप नाराज़ है। माना जा रहा है कि जिरीबाम से लापता हुए छह लोगों में से तीन व्यक्तियों के शव जीरा जीरी नदी में प्राप्त हुए थे।
शवों को पोस्टमार्टम के लिए असम के सिलचर मेडिकल कॉलेज में भेजा गया। मैतेई समुदाय की संस्था coordinating committee on Manipur integrity ने हाल ही में अनिश्चित काल के लिए हड़ताल घोषित करने के लिए बात की थी। संस्था के अध्यक्ष ने बताया कि वेस्ट इम्फाल जिले के इमा कीथाल बाजार में हड़ताल की जाएगी। यह एशिया का सबसे बड़ा महिला संचालित बाजार है। और अगर बात करें मैतेई वाले क्षेत्र अलग हैं, जो ऑरेंज वाले आप बीच वाले क्षेत्र देख रहे हो ना, ये प्लेन वाला एरिया, घाटी वाला एरिया, यहाँ ज़्यादा डेवलपमेंट है। तो ये थूबल, इम्फाल ईस्ट, वेस्ट, कांचिंग, बिष्णुपुर, ये मैतेई डोमिनेटेड है। आसपास के जो क्षेत्र पहाड़ वाले हैं, ऊपर जो आप देख रहे हैं नागालैंड के पास, यहाँ नागा डोमिनेशन है, नागा जनजाति रहती है। और इस क्षेत्र में, वेस्ट वाले क्षेत्र में आप देख रहे हैं, ये कुकी डोमिनेटेड है, जिसमें चूरा चांदपुर है, साथ ही साथ कांगपोकी है, फिरजवाल है और बाकी चंदेल, तिंगपुल और जीरीबाम वाले क्षेत्र हैं। ये ऐसे क्षेत्र हैं जो अलग अलग जनजातियों से बने हुए हैं। तो बहुत सारी जनजातियां हैं जो संसाधनों के नियंत्रण के लिए लड़ रही हैं। मणिपुर में मैतेई सबसे बड़ा समुदाय है। यहाँ चौंतीस मान्यता प्राप्त जनजातियां हैं। इन्हें मोटे तौर पर कुकी जनजाति के अंतर्गत ही रखा गया और कोई भी नागा जनजाति के रूप में माना गया, भले ही वो जनजाति उनके भीतर रह के भी अलग है, फिर भी इनको या तो कुकी या तो नागा जनजाति कहा जाता है। राज्य की केंद्रीय घाटी मणिपुर के भूभाग का लगभग 10 प्रतिशत हिस्सा है और मुख्य रूप से मैतेई और मैतेई पंगलों का घर है, जो राज्य की आबादी का लगभग चौसठ दशमलव छः प्रतिशत हिस्सा है। राज्य के भौगोलिक क्षेत्र का शेष 90 प्रतिशत हिस्सा घाटी के आसपास की पहाड़ियों से बना हुआ है, जो थोड़ा सा पिछड़ा है और यहीं पे कुकी और नागास ज़्यादातर रहते हैं। जो मान्यता प्राप्त जनजातियों का घर है, यह राज्य की आबादी का लगभग पैंतीस दशमलव चार प्रतिशत हिस्सा बनाते हैं। इसके अलावा कुकीज़ लगातार मैतेई का जो पूरा पूरा मांग है, मैतेई की पूरी मांग है कि वो एसटी बनना चाहते हैं, इसके खिलाफ है। क्यों बोलते हैं कि कुकीज़ का कहना है कि मैतेई ये पॉलिटिक्स में भी, राजनीतिक तौर पर भी बहुत आगे हैं, इनके पास संसाधन भी हैं, इकोनॉमिक रूप से भी कहीं आगे हैं। फिर से इनको अगर आप रिजर्वेशन दे देते हैं तो ये हमारा हक छीन के आगे होते चले जाएंगे। साथ ही साथ इनको इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चरल बेनिफिट मिला है ज्योग्राफी की वजह से भी, क्योंकि घाटी थोड़ी सी प्लेन एरिया है। कुछ सेक्शन मैतेईज ऑलरेडी उनके पास एससी ओबीसी स्टेटस है, तो ये एसटी क्यों बनना चाहते हैं, शेड्यूल ट्राइब क्यों बनना चाहते हैं? इसका मतलब है अगर यही शेड्यूल ट्राइब एससी ओबीसी सब बन गए तो सारी जॉब्स में, गवर्नमेंट जॉब्स में, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में हम इन्हीं को आगे देखेंगे। इसके अलावा ये आ, ये भी सोचते हैं कुकीज़ और नागास कि फाइनली ये मणिपुर से पूरी तरह से निष्कासित कर दिए जाएंगे। मैतेईज कहते हैं कि हम असल में एज अ ट्राइब जाने जाते थे, मतलब हम खुद जनजाति थे। जब मणिपुर इंडिया के साथ 1949 में जुड़ गया, उसके बाद से मैतेई का जो ये हक था जनजाति होने का, ये छिन गया था। तो दोनों ही इस मामले में अलग अलग परिदृश्य रखते हैं। मणिपुर के अनुसूचित जनजाति मांग समिति के नेतृत्व में कम से कम 2012 से इस मांग के समर्थन में एक संगठित प्रयास लगातार जारी रहा। मणिपुर उच्च न्यायालय के समक्ष हाल ही में मैतेई जनजाति संघ संघ द्वारा एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें मणिपुर सरकार को यह निर्देश देने की मांग की गई थी कि वह मैतेई समुदाय को भारतीय संविधान में अनुसूचित जनजाति का, के अंतर्गत रखें। मणिपुर में जनजातियों के बीच एक जनजाति के रूप में शामिल होने के लिए केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्रालय को एक सिफारिश प्रस्तुत करें। साथ ही साथ उच्च न्यायालय के समक्ष अपनी याचिका में याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिए थे इसको लेके। 1949 में मणिपुर रियासत के भारत संघ में विलय से पहले मैतेई समुदाय को जनजाति के रूप में मान्यता दी गई थी। विलय के बाद इसने जनजाति के रूप में अपनी पहचान खो दी। अदालत में यह तर्क दिया कि एससी, माफ कीजिए, एसटी दर्जे की मांग समुदाय को संरक्षित करने और मैतेई लोगों के पैतृक भूमि, परंपरा, संस्कृति और भाषा को बचाने के लिए की जा रही है। राज्य एवं केंद्र सरकारों के दिए गए विभिन्न अनुरोधों में इसने कहा कि एसटी सूची से बाहर रखे जाने के परिणाम स्वरूप समुदाय को आज तक किसी संवैधानिक सुरक्षा के द्वारा बेनिफिट नहीं मिला है। तो ये बेसिक इनका अंडरस्टैंडिंग है। उनकी आबादी जो उन्नीस सौ इक्यावन में मणिपुर की कुल आबादी का 59% थी, अब 2011 की जनगणना के अनुसार ये कह रहे हैं कि हम बस 44% ही बचे हैं। मतलब ये कहना चाह रहे हैं तो हमारी आबादी कम हो रही है और हम अब जनजाति भी नहीं बताए जा रहे हैं विलय के बाद से। और अगर सरकार चाहती है कि मैतेई समुदाय को संरक्षित करे करा जाए तो हमको एसटी बनना पड़ेगा। इसी में एसटी सूची में शामिल करने की प्रक्रिया के बारे में अगर हम बात करें तो राज्य सरकारें असल में जनजातियों को अनुसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के लिए अनुशंसा करती हैं। राज्य सरकार की अनुशंसा के बाद जनजातीय कार्य मंत्रालय उनकी समीक्षा करता है और साथ ही साथ उन्हें गृह मंत्रालय के तहत भारत के रजिस्ट्रार जनरल के अनुमोदन के लिए भेजता है। अनुमोदन के बाद इसे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग को भेजा जाता है और फिर अंतिम निर्णय के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल के साथ समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। एक बार जब मंत्रिमंडल इसे अंतिम रूप प्रदान दे देता है, फिर वह संविधान आदेश 1950 एवं संविधान आदेश 1950 जो दोनों अलग अलग हैं, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, इसके अंतर्गत संशोधन के लिए संसद में एक विधेयक पेश करता है। इसको लोकसभा और राज्यसभा द्वारा पारित किए जाने के बाद राष्ट्रपति कार्यालय संविधान के अनुच्छेद 341 और 42, 342 के तहत अंतिम निर्णय देने का यहाँ पे किसको अधिकार है? पूरी तरह से राष्ट्रपति को अधिकार है, तो इसको याद रखिएगा। इसके बाद मणिपुर उच्च न्यायालय ने भी कुछ इसमें तर्क दिए हैं। अदालत ने कहा है कि याचिकाकर्ता और अन्य संघ मैतेई समुदाय को मणिपुर की जनजाति सूची में शामिल करने के लिए लंबे समय से लड़ रहे हैं एवं सरकार को याचिकाकर्ताओं के मामले पर विचार करने के बाद अपनी सिफारिश प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। अधिमानतः आदेश प्राप्त होने से चार सप्ताह की अवधि के भीतर यहाँ पे बोला गया है कि कार्य करना पड़ेगा। मणिपुर में जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ कुकी रहते हैं, कुकी जनजाति, नागा ट्राइब्स और बीच का जो क्षेत्र है, वैली का जो क्षेत्र है, जो पहाड़ी से थोड़ा नीचे है, वो मैतेई रहते हैं। मैतेई समुदाय के लिए एससी एसटी दर्जे की मांग का राज्य के आदिवासी समूहों द्वारा लंबे समय से विरोध किया जा रहा है। ये मैंने आपको बता ही दिया है कि क्यों विरोध किया जा रहा है। अब ये जानना है कि क्या यह मांग की राज्य में वर्तमान संघर्ष का एकमात्र कारण है? नहीं, एकमात्र कारण तो नहीं है, वन ऑफ द फैक्टर्स है, पर बाकी बहुत सारे कारण भी हैं। राज्य की पहाड़ी जनजाति में कई कारणों से अशांति है। अप्रैल के अंत में चूराचांदपुर में हिंसा हुई जब भीड़ ने खुले जिम पर हमला किया, जिसका उद्घाटन अगले दिन मुख्यमंत्री बीरेन सिंह द्वारा किया जाना था। ओपन जिम होता है ना, हम सब देख ही चुके हैं, कुछ इक्विपमेंट्स होते हैं, वहां पे हमला किया था। उसके बाद से प्रॉब्लम्स बढ़ी। असंतोष का एक प्रमुख कारण अगस्त 2022 के राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए नोटिस से था, जिसमें दावा किया गया था कि चूराचांदपुर खोपुम संरक्षित वन क्षेत्र में 38 गांव अवैध बस्तियां हैं और इसके निवासी अतिक्रमणकारी हैं। तो वहां के जो लोग रह रहे थे इस बात से बिल्कुल खुश नहीं थे, क्योंकि उनके घर हटाए जाने थे। इसके बाद सरकार ने बेदखली अभियान शुरू किया, जिसके परिणाम स्वरूप लंबे समय तक झड़प भी चली। मणिपुर में हिंसा का लगभग कंप्लीट 500 डेज हो चुका है। कुकी मैती के बीच हिंसा अभी भी जारी है। करीब 11,000 एफआईआर दर्ज हो चुकी है, जिसमें आप समझ ही रहे हैं 11,000 एफआईआर मतलब हमारे यहाँ तो एक एफआईआर पे बात आगे नहीं बढ़ती, 3-4 साल लग जाते, वो भी मैं बहुत ज़्यादा लिबरल होके बात कर रही हूँ। इसके अलावा तो आप छोड़ ही दीजिए। इस दौरान महिलाओं की न्यूड परेड, गैंग रेप, जिंदा जलाने की भी बहुत खबरें आई। अब भी मणिपुर दो हिस्सों में बटा हुआ है। पहाड़ी जिलों में कुकी हैं, मैदानी में मैतेई। साथ ही साथ दोनों के बीच सरहदें खींची गई हैं, जिन्हें पार करने का मतलब मौत होता है। स्कूल, मोबाइल, इंटरनेट बंद है। मणिपुर में अचानक बड़ी हिंसा घटनाओं के बाद राज्य सरकार ने 10 सितंबर को 5 दिन के लिए इंटरनेट पर बैन भी लगाया था। चलिए अब इससे संबंधित एक प्रश्न आ सकता है, वो देख लेते हैं। एसटी सूची में शामिल करने की प्रक्रिया के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। राज्य सरकारें जनजातियों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के लिए अनुशंसा करती हैं। राज्य सरकार की अनुशंसा के बाद जनजातीय कार्य मंत्रालय उनकी समीक्षा करता है। तो आपको बताना होगा इनमें से कौन सा कथन सत्य है। धन्यवाद।